जहां से open हुई market वहीं पर ही close दे दिया, कल upside में 22,600 दिखेगा, या फिर downside में 22,240, market में greed जादा है, market क्या गिरेगी और गिरेगी, तो आपके लिए important levels क्या हो सकते हैं, अगर market break करती है upside को, तो आपका target 22,600 क्यों हो सकता है, ध्यान से वीडियो को देखना, नए हो चैनल पे तो like कर देना, subscribe कर लेना, टेलिग्राम पे join कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे follow कर सकते हो, क्या ऐसा होता है कि top से sell करें और bottom से buy करें, इसके example हमारी YouTube family तो बहुत पहले से जानती है, और आज भी आपके लिए live example था, technical analysis कैसे करते हम chart का, वो आपको previous वीडियो देखने चाहिए, ये target हमारा pending था, जब market 46,740 के आसपास थी, कि 47,700 market को at least आना पड़ेगा, market ने test किया, then immediately fall 100-500 point का, और nifty के लिए open होने से पहले ही update किया आप लोगों को टेलिग्राम पे, कि दाव जोन को देखके मंदी मत कर लेना first जाओगे, market ने upside का trend शुरू करा और 500 से rejection ली, कहां से exact हमारे level से 22,497, आप सबको लगेगा कि ये level अभी मैंने लगा दिया होगा, तो प्लीज आप पहले वाला वीडियो चेक करना, आपको इसकी importance पता लग जाएगी, market I test किया, fall, इसके दो reason है, एक तो trap trading strategy active होती है, आप सबको YouTube पे सिखा रखी है, master guide series, all learning content आपको देखना है, free of cost है YouTube के उपर, ये sure था क्योंकि एक important level था, 22,450 के around, जिसको market ने break करा, ये shift हुआ भी, जिसको break किया था, तो market को fall होना था, और हमारा इधर bank nifty में एक level pending था, तो इसको जाना था, this is the power of learning, master guide series free of cost YouTube के उपर है, आपको सीखना चाहिए, formula सीखने है, इसका logic क्या है, ये formula कैसे था, कि यहाँ top से resistance लेगा, या फिर market 47,700 पे क्यों आएगी, और यहाँ से क्यों rejection लेगी, fin nifty में भी आज एक trade हुआ था, market view वले हैं, जिन्नोंने भी trade कर रखा है, comment करना है, guys आप लोगों को, आप किसी index को buy करते हो, मान लिया 111 रुपए पे, example दे रहा हूँ, और आपका stop loss हो 104 रुपए, example है, और market आए, यहाँ से आपने entry ली, और market कोशिश भी करें, downside में आने की, और 104 रुपए, 28 पैसे से ही return हो जाए अगर, तो it's called learning, और upside में target है आपका 130 रुपए, उसको test करके आए, तो यह है perfection के साथ में trade कैसे करते हैं, यह आप सबको सीखना चाहिए, description में link है, whatsapp number आपके पास में है, you can join, आपको review जरूर पढ़ने चाहिए, जो learn कर रहे हैं उनके अब देख लेते हैं, nifty को कल कैसा रहेगा, अगर market ने 22,500 को कल break करा, कल मैंने क्या कहा था, 531, अगर market ने 22,500 को break करा, और time spend करा, 518 के पास जाती है, तो आपके लिए next target हो सकता है market का, 22,590 से लेके 600 तक market जा सकती है scenario क्या है, सेम है, 22,500 के उपर time spend करे, 531 के उपर जब trade करना शुरू करेगी, हमारा trade active होगा, और upside में target जा सकता है, 600 guys, ये सिर्फ और सिर्फ education purpose से chart basis पे मैं अपनी study आपके साथ share करता हूँ, किसी को कोई call put की, कोई advice नहीं है मेरी तरफ से, आप अपने profit loss के खुद responsible होंगे, काम आते हैं, तो आप like कर सकते हो, comment कर सकते हो, और channel को subscribe कर सकते हो, upside में 590 से लेके 22,600, ये level आपको upside में मिल सकता है, अगर market 22,531 के उपर trade करना शुरू करती है, तो एक halt है 551 का और इसको break करेगी, तो फिर 600, ये पहले का level है guys, ये भी test होगा, यहां भी market break ज़रूर लेगी, बट हो सकता है, break करने के बाद में 600 दिखा दे, अगर market ने 22,531 को break करा तो, बार बार emphasize कर रहा हूँ, नहीं तो market ने आज पूरा दिन भर यहां से trade शुरू करा, और upside में यहां पे आके close कर दिया, और जितने भी buyers हैं वो परिशान रहे हैं, कि हाई call है, कि put है, कल क्या लेके जाएं, तो market ने neutral होके, अपने आपको खाली कर यहां पे close दे दिया, यह तो हो गया एक data, पर मेरे को क्या लगता है, मेरा ये view है, कि market में अभी greed ज्यादा है, upside में market ने close तो दे दिया, यहां पे आके, लोग को trap करने के लिए, कि upside को move देगी, और possibility है, 531 के उपर share कर दिया, बट मेरा view क्या है, मेरे को greed ज्यादा लग रह तो 220-240 अभी rock solid support है, यहां से reversal के chance बनते हैं, यह सिर्फ और सिर्फ इस week के लिए बोल रहा हूं मैं, next week में क्या होगा, क्यों होगा, कैसे होगा, वह हम बाद में share कर लेंगे, यह सिर्फ और सिर्फ इंट्रा डे, before Thursday अगर 220 आता है, यहां से upside के लिए reversal बन सकता है, important level है, ज एक छोटा मोटा pullback आपको मिल जाएगा, ब्रेक करता है इस level को, तो 22,000, 220-240 एक proper trade लेने के लिए, जिसको आप 100-100 points का trade हो सकते हो, वो इस area से ही बनेगा, जहां पे market ने close कर रखा है, वो भी confuse ही कर रखा है, तो मैं आपको clear बता रहा हूं, upside का move शुरू करती है market, कोई negativity न दिखा सकती है 11, अगर market ने यहां से rejection ली या gap down open होती है, तो फिर यह नहीं है कि 600 के लिए यही से plan कर लिया, वो मैंने कल भी share किया था कि बीच के area में हम trade avoid करेंगे, या 330 से trade मिले upside का, या फिर 22,000, 240 से trade मिले upside का, यही genre है जहां से कुछ upside के लिए plan हो सकता है, और कल के 250 के expiry है और बहुत सारे लोगों का interest रहता है, तीन दिनों से इसने एक area में consolidation दी है और इस area के बाद में आज इसने upside को एक target pending था दिया, next move upside में तो हम plan करेंगे trade का 47,700 के उपर अगर time spend करेगा तो ही, फिर हमारे पास में 850 तक के levels रहेंगे और 850 को break करेगा, तो आपके साथ में कल भी level share किया था, 47,940 के around, मेरे को याद है level मैं इसलिए लगा रहा हूँ, अगर momentum शुरू करता है तो, और gap down open होती है market, तो 47,000 की strong support है, 47,000 48 के आसपास से भी bounce back बन सकता है, और एक bounce back आपको 47,400 के आसपास अगर bank nifty दिखता है, यहां से भी plan हो सकता है, अब side के लिए 300-300 point का वो आपको trade करना है, तो आप समझदार हो, कैसे करना है, इस particular area से भी एक bounce back बेशक दिन में गिर जाए, मैं आपको बारवर बोलता हूँ, कि आपको अपने हिस्से के 30-40 point चाहिए, market 1000 point जा रही है, 2000 point जा रही है, उससे कोई मतलब नी रखना चाहिए, तो यहां से एक bounce back बन सकता है, और upside में 700 के उपर अगर time spend करता है, एक या दो candle close करता है, या price action बनाता है इसके उपर, तो ही आपके लिए 47,850 और 940 के level आ सकते हैं, और 47,048 strong rock solid support है, जब तक market इसके उपर है, बेचने के लिए अभी मत सोचना, अगर मालिया 47,048 को break करेगा, तो यह again नीचे downside में एक rock solid support बैठी हुई है, जिसको तोड़ना बहुत मुश्किल है, बिचारे ने बड़ी मुश्किल से break किया था इसको, जिस दिन इसके नीचे आ गया तो सोच लेना 2000 और गिरेगा, मतलब यह इसके नीचे आने का मतलब यह निया कि candle आई और reverse हो गई, इसके नीचे बड़ी मुश्किल से आने, जि में यह तक्वाज़की बड़ी मुश्किल से कम आई नीचे बाया थाक्पट भतू एक्ऴरी मान थैसार गाद आई एक्तिन बैट टाट चन्यूश्किल साधिक्टियू नीचे नहीं इसके नचे आने, दिसके बीचे तको, जोश्किल